नमस्कार, मैं Dr. Rakash Rayal, पत्रकारिता एवं मीडिया अध्ययन विद्या शाखा के अंतर्गत Associate Professor के पद पर कार्यरत हूँ। आज का जो व्याख्यान है वह एम ए जे एम सी 19 का जो प्रथम सेमेस्टर है उसका प्रथम प्रश्न पत्र एम एम सी 101 और P G D J M C 19 के तहत जो डी जे एम सी 101 है, संचार प्रक्रिया सिद्धांत, अवधारणाएँ तथा प्रारूप। संचार की प्रक्रिया क्या है, इसके सिद्धांत क्या हैं, इसकी अवधारणाएँ क्या हैं और इसका प्रारूप क्या है। ये जो विषय है, ये जो पहला कोर्स है एम एम सी 101 और P G D J M C 101 का, इसके तहत कुल 8 इकाइयाँ छात्रों के लिए अध्ययन सामग्री के रूप में प्रस्तुत की गई हैं। और आज जो पहली इकाई है, आज हम यहाँ पर उसके बारे में आपको बताएँगे और इस, इस इकाई के अध्ययन से आप जान पाएँगे कि संचार क्या है, इसकी परिभाषा को जान पाएँगे, इसके अर्थ को समझ पाएँगे, इसकी प्रक्रिया को जान पाएँगे, इसके स्वरूप को जान पाएँगे और इसका क्या महत्व है इसको आप जान पाएँगे। संचार एक चलायमान प्रक्रिया है जो निरंतर चलती रहती है। वह सूचनाओं का आदान प्रदान, भावनाओं का आदान प्रदान, विचारों का आदान प्रदान या किसी विषय विशेष पर गहराई से चर्चा या परिचर्चा, ये तमाम जो, अ, प्रक्रियाएँ हैं ये संचार के तहत आती हैं। अंग्रेजी में इसे कम्युनिकेशन कहते हैं। और संचार आज के जीवन में यदि हम बात करें तो हमारे जीवन का अभिन्न अंग बन गया है। यदि वर्तमान में संचार प्रक्रियाएँ रुक जाएँ, जो आज का ग्लोबल युग है, जो आज भूमंडलीकरण हुआ है विश्व का, आज पूरा विश्व एक गाँव के रूप में नज़र आता है, तो ये संचार प्रक्रिया और संचार प्रक्रिया में जो निरंतर प्रगति हुई है, जो इसके जो, जो तकनीकी इसमें विकास हुआ है, जो इसका, जो इसके नए-नए जो आयाम आए हैं संचार के, तो आज इन्होंने पूरे विश्व को एक गाँव के रूप में परिवर्तन कर दिया है। एक गाँव के रूप में आज पूरा विश्व दिखाई देता है। तो संचार एक ऐसी प्रक्रिया है जो निरंतर चलती रहती है। अब हम बात करते हैं संचार का स्वरूप। संचार का स्वरूप क्या है? संचार का स्वरूप इसको अलग-अलग विद्वानों ने अपने तरीके से इसको परिभाषित किया है। ये एक इसके जो इसका जो स्वरूप है एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है और यह अलग-अलग तरीके से होती है। यह सिंबॉलिक भी होती है जिसे हम सांकेतिक कहते हैं, यह मौखिक भी होती है, यह लिखित भी होती है जिसे हम कहते हैं वो वर्बल और नॉन वर्बल, अंग्रेजी में कहते हैं वर्बल नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, शाब्दिक और शब्देतर संचार। तो इसका अलग-अलग परिस्थितियों में इसके तरीके अलग-अलग हो जाते हैं, इसका स्वरूप अलग-अलग हो जाता है। तो मौखिक और शब्दों के रूप में, शब्दों के रूप में जो हम चाहे मौखिक हो चाहे लिखित हो, वो हमारे शाब्दिक संचार कहते हैं, जिसे हम वर्बल कम्युनिकेशन कहते हैं। और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन जो आपके सिंबॉलिक हैं, जो संकेतों के रूप में जो है क्या हो रहा है, संचार हो रहा है, और इसे हम शब्देतर संचार कहते हैं। तो इसका स्वरूप अलग-अलग परिस्थितियों में जो संचार का स्वरूप है वो बदल जाता है। वक्त और परिस्थितियों और जो एक आ, उसमें संचार में कौन लोग जो है उसमें जो है शामिल हैं या किन परिस्थितियों में संचार हो रहा है, उसके आधार पर उसका स्वरूप बदलता रहता है। अब है हम संचार की प्रक्रिया। संचार की प्रक्रिया एक जटिल प्रक्रिया है। संचार की जो प्रक्रिया है वह एक जटिल प्रक्रिया है और कई विद्वानों ने इस कम्युनिकेशन प्रोसेस को, जो संचार की प्रक्रिया है, कम्युनिकेशन प्रोसेस को अपने अपने अंदाज में जो है परिभाषित किया है। अमेरिकी विद्वान जो पार्सिंग थे, उनके अनुरूप जिस प्रक्रिया को आ, किस तरह से एक कंप्लीट कम्युनिकेशन प्रोसेस होती है, उसके लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी हैं और किन-किन स्वरूप में जो है ये प्रक्रिया पूर्ण या कंप्लीट होती है। तो सर्पिल जो एक प्रक्रिया उन्होंने दी है, सबसे पहले एक सर्पिल प्रक्रिया उन्होंने कहा ये कम्युनिकेशन जो होता है एक सर्पिल के रूप में होता है। मतलब जैसे हम उदाहरण के लिए कि हम यदि किसी तालाब में कोई पत्थर यदि डालते हैं तो वो पहले क्या होता है, जो पहला सर्किल होता है छोटा होता है और उसके बाद उसके सर्किल जो है बढ़ते जाते हैं और वो उसका आकार जो है बढ़ते जाते हैं। तो उन्होंने कहा कि संचार भी, संचार की प्रक्रिया जो भी है, जो है वो भी इसी स्वरूप में, इसी आकार में जो है वो उसका जो आकार है बढ़ता जाता है। उदाहरण के लिए मैंने किसी एक व्यक्ति विशेष से कोई बात रखी, उन्होंने फिर दो लोगों से रखी, फिर दो ने चार से रखी, चार ने आठ से रखी, आठ ने सोलह से रखी, सोलह ने बत्तीस से रखी, और इस तरह से उसका जो है वो सर्किल बढ़ता जाता है। और इन्होंने जो आ, उसको दिया सर्पिल प्रक्रिया, जो उन्होंने इसको नाम दिया, ठीक है, इस स्पायरलिंग प्रोसेस जिसे हम कह सकते हैं। तो इस रूप में उन्होंने कहा कि संचार होता है। संचार एक छोटी सी जगह से लेकर और उसका जो प्रक्रिया जो में जो है वो उसका एरिया जो है बढ़ता जाता है। और उन्होंने एक तालाब में पत्थर फेंकने से जो हमको सर्किल दिखाई देते हैं, वो बढ़ते हुए जो उनका स्वरूप होता है, उस प्रक्रिया के माध्यम से उन्होंने संचार की प्रक्रिया को समझाने की कोशिश की है। तो यह संचार, उन्होंने कहा कि ये संचार की प्रक्रिया है। दूसरा उन्होंने कहा कि कार्य कार्य व्यापार। कार्य व्यापार का मतलब क्या है? ट्रांजैक्शन, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं ट्रांजैक्शन। मतलब ट्रांजेक्शन का ट्रांजैक्शन का मतलब आदान प्रदान। उन्होंने कहा कि संचार आदान प्रदान से होता है, मतलब संचार की जो प्रक्रिया है वो तब पूरी होती है जब उसमें विचारों का आदान प्रदान हो। माना सपोज that मैंने आपके सामने कोई बात रखी और आपने उस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, चाहे वो आपने उस सिंबॉलिक में दी, चाहे वो आपने जो है वर्बल में दी, लिखित में दी, मौखिक में दी या अपने हाव भाव से दिए, तो जब तक आपकी तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं होगी, कोई फीडबैक नहीं होगा, तो तब तक जो है कम्युनिकेशन की जो प्रक्रिया है वो पूरी नहीं होगी। अर्थात मतलब एक एक कम्युनिकेशन की जो प्रक्रिया है, एक ट्रांजैक्शन प्रक्रिया, एक ट्रांजैक्शन पोजीशन है जिसमें आदान प्रदान होता है सूचनाओं का, जानकारी का, भावों का, विचारों का, ये तमाम इसमें क्या होता है, आदान प्रदान होता है। तो इसलिए उन्होंने कहा कि एक transaction communication process is the transaction process. मतलब जो कम्युनिकेशन की जो प्रक्रिया है, संचार की जो प्रक्रिया है, वो ट्रांजैक्शन जैसी है। जैसे ट्रांजैक्शन में आदान प्रदान होता है, तो जब तक आदान प्रदान नहीं होगा विचारों का, सूचनाओं का, भावनाओं का, तो तब तक संचार की प्रक्रिया पूर्ण नहीं मानी जाएगी। जो तीसरा उन्होंने कहा कि मीनिंग, संचार की प्रक्रिया के लिए मीनिंग मतलब जो मेरे भाव हैं, जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ, जो मेरे वक्तव्य हैं, जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ, उसका अर्थ जब तक आप नहीं समझेंगे कि मैं मेरा, और उसका अर्थ जब तक स्पष्ट ना हो और उस स्पष्टता को मैं आप तक न पहुंचा पाऊं और आप उस अर्थ को, उस भाव को न समझ पाएँ, उसके अर्थ को न समझ पाएँ, आपके पास वो भाव ना आए जो मैं रखना चाह रहा हूँ, तो तब तक संचार की प्रक्रिया कंप्लीट नहीं होगी। मतलब मैं जो कहना चाह रहा हूँ, जो भाव मेरे हैं, उसका अर्थ क्लियर होना चाहिए, मेरी तरफ से भी क्लियर होना चाहिए। और जब मेरी तरफ से यदि सेंडर जो है, सेंडर जिसे कहते हैं, यदि कहने वाला जो अपने विचार रख रहा है, अपने भावों को प्रकट कर रहा है, सेंडर जो जिसे हम कहते हैं प्रेषक, प्रेषक जब जो है अपने भावों को, अपने विचारों को अर्थपूर्ण अपने सामने जो उसके टारगेट है, या चाहे वो लिसनर है, चाहे वो ऑडियंस है, चाहे व्यूवर्स हैं, उनके सामने रख रहा है, तो और जब तक वो उसके भाव को, उसके अर्थ को समझेंगे नहीं, तो तब तक संचार प्रक्रिया नहीं हो पाएगी। अतः संचार जो है उसका अर्थ जो है बिल्कुल ऐसा होना चाहिए, सरल होना चाहिए, जिससे कि आप अपने भावों को प्रकट कर सकें और जिसके सामने आप अपने भावों को रख रहे हो, अपने विचारों को रख रहे हो, वो अपने भावों को तत्काल उसको जो है ईजिली समझ सकें। तो ये उन्होंने रखा। और चौथा सिंबॉलिक एक्शन, सिंबॉलिक एक्शन जो है सांकेतिक प्रक्रिया जो है, क्रिया है, सांकेतिक क्रिया का भी संचार की प्रक्रिया में बहुत बड़ा रोल होता है। खासकर जो एनिमल्स होते हैं, या अभी मैंने उदाहरण दिया था जो मूक बधिर होते हैं, जो न तो सुन सकते हैं और न बोल सकते हैं, उनके बीच जो प्रक्रिया होती है सिंबॉलिक कम्युनिकेशन प्रक्रिया होती है, और वो कैसी होनी चाहिए, वो भी प्रभावी होनी चाहिए और अर्थपूर्ण होनी चाहिए, जिससे कि जिसके सामने या जिनके बीच में ये प्रक्रिया हो रही है वो उसको समझ सकें। तो इस चीज़ का बहुत बड़ा रोल है कि सिंबॉलिक जो कॉम एक्शन है, सिंबॉलिक एक्शन इफ़ेक्टिव होने चाहिए। सिंबॉलिक जो एक्शन है, जो सांकेतिक जो क्रिया है संचार में, वो इफ़ेक्टिव प्रभावी होनी चाहिए। वह प्रभावी होनी चाहिए कि जो आप बात रख रहे हैं वो उस प्रक्रिया में एक प्रभावी रूप से दिखे, एक प्रभावी रूप से वो सामने आए। चौथा है संदेश प्रेषण से लेकर और संदेश ग्रहण तक की जो प्रक्रिया है वो कैसी होनी चाहिए, बिल्कुल इफ़ेक्टिव होनी चाहिए। संदेश चौथा जो उन्होंने कहा है पार्सिंग ने कि जो सेंडर से लेकर और रिसीवर तक की जो टोटली जो इसके बीच में घटक हैं, जो इसके बीच में जो पूरा स्टेप बाय स्टेप जो हैं, जो जितने भी कंपोनेंट्स हैं, वो वो कैसे होने चाहिए, बड़े प्रभावी होने चाहिए, जिससे कि सेंडर से लेकर और रिसीवर तक और रिसीवर से फिर फीडबैक सेंडर तक जो है एक ऐसी प्रक्रिया, प्रभावी प्रक्रिया हो जिससे कि संचार पूर्ण हो सके। मतलब यदि सोर्स भी बहुत अच्छा है, मुझे सोर्स मिल गया, मैं सेंडर हूँ, मैंने सूचना इनकोड करके, या हम आगे बताएंगे आपको इनकोड डिकोड, इसकी जो अलग-अलग जो विद्वान थे उन्होंने अलग-अलग तरीके से कम्युनिकेशन प्रोसेस को जो है कम्युनिकेशन प्रोसेस को एक्सप्लेन किया है। ये हम आगे आने वाले चैप्टर में, आगे आने वाले इकाइयों में आपको समझाएंगे। अभी हम सिर्फ आपका संचार का जो कंसेप्ट है उस कंसेप्ट को आपका क्लियर कराना चाहते हैं। तो जो सेंडर है, सेंडर को सोर्स मिल गया, सेंडर ने क्या किया कि उसके बाद उसको इनकोड किया, और इनकोड किसके आधार पर, जो मीडियम है जिसके माध्यम से वो आप तक अपनी बात पहुंचाना चाह रहा है, चाहे वो चैनल हो, मीडिया के चैनल्स हो या कोई और माध्यम हो, उनके माध्यम से आप तक पहुंचा रहा है, रिसीवर तक पहुंचा रहा है। तो जो सेंडर से लेकर रिसीवर तक की जो प्रोसेस है, जो प्रक्रिया है पूरी, वो कैसी होनी चाहिए, बिल्कुल प्रभावी होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए, उसमें कहीं पर भी रुकावट नहीं होनी चाहिए। उससे भी आपकी जो है जो संचार की जो प्रक्रिया है वो क्या होगी, बाधित होगी और वो संचार प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाएगी। छठवां उन्होंने कहा है कि वर्बल और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, जिसका मैंने पहले भी आपको जिक्र किया है कि जो संचार की प्रक्रिया है वो वर्बल और नॉन वर्बल में होती है और वो दोनों प्रभावी होनी चाहिए। यदि आप लिखित संचार कर रहे हैं या मौखिक संचार करते हैं कर रहे हैं, लिखित और मौखिक को कहते हैं शाब्दिक संचार, हिंदी में कहते हैं शाब्दिक संचार और अंग्रेजी में करते हैं वर्बल कम्युनिकेशन। वर्बल कम्युनिकेशन जो शब्दों के माध्यम से हो, चाहे वो मौखिक हो चाहे वो लिखित हो। और नॉन वर्बल कहते हैं शब्देतर संचार या शब्देतर घटक, संचार के शब्देतर घटक, मतलब जो सिंबॉलिक हो, बिना शब्दों के, जिसमें कोई शब्द न तो लिखित रूप में है और न मौखिक रूप में है, वो शब्देतर घटक हो गए आपके, शब्देतर संचार उसको कहते हैं। वो भी तब प्रभावी होगी जब आपके जो लिखित जो बात आप करना चाह रहे हैं, जो बात आप रखना चाह रहे हैं, जो भाव आप प्रकट करना चाह रहे हैं, उन भावों में स्पष्टता हो। यहाँ पर कहना चाहूँगा आपको कि भाषा सबसे सशक्त माध्यम है संचार का, सबसे सरल, सबसे सशक्त और सबसे प्रभावी माध्यम है संचार का भाषा। तो यदि आप वर्बल कम्युनिकेशन कर रहे हैं, आप शाब्दिक संचार कर रहे हैं, तो लिखित संचार या मौखिक कर रहे हैं, तो आपके शब्द ऐसे होने चाहिए जिनमें स्पष्टता हो, जो जो अर्थपूर्ण हो, जिनका अर्थ जिसके सामने आप बात रख रहे हैं, जिन तक आप अपनी बात को पहुंचाना चाह रहे हैं, वो उसको सही ढंग से और सरल सरलता से समझ सकें और जान सकें, चाहे आप मौखिक कह रहे हैं चाहे आप लिखित में कह रहे हैं। और सिंबॉलिक हो तो सिंबॉलिक में मैंने अभी पहले भी कहा आपको कि कैसा होना चाहिए, प्रभावी होना चाहिए। यदि आप सांकेतिक भाषा का प्रयोग कर रहे हैं तो जो आपके सांकेतिक जो हाव भाव हैं वो इस तरह से प्रभावी होना चाहिए कि जिससे आप संचार कर रहे हैं वो उसको ईजिली समझ सके। तो ये संचार प्रक्रिया थी कि संचार प्रक्रिया क्या है और संचार प्रक्रिया किस तरह की होती है और संचार प्रक्रिया पूर्ण करने के लिए हमको किन किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। जो पार्सिंग थे, जो विद्वान थे, अमेरिकन विद्वान थे, इन्होंने पाँच तरह से इसको इन्होंने कैटेगराइज किया। नंबर एक इन्होंने कहा कि इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन, दूसरा कहा इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, तीसरा कहा इन्होंने जिसे हम कहते हैं मीडियो कम्युनिकेशन या मीडियम किसी के माध्यम से कम्युनिकेशन हो रहा है, और चौथा ग्रुप कम्युनिकेशन और पांचवा Mass communication. तो इंट्रापर्सनल जो कम्युनिकेशन है पार्सिंग के आधार पर वो यह है कि वैयक्तिक अंतःवैयक्तिक अंतःवैयक्तिक संचार, अंतःवैयक्तिक संचार, आदमी अपना आप भी संचार करता है, उसके मनोभाव, दिल और दिमाग में जो संचार होता है या जो नए नए जो है उसके दिमाग में बातें आती हैं, कोई इनोवेटिव आता है या कोई चाहे वो लेखनी को लेकर हो या आत्ममंथन जिसे कहते हैं या आत्मचिंतन जिसे कहते हैं, ये सारे जो है क्या है अंतःवैयक्तिक संचार है कि आदमी कुछ सोच रहा है। माना सपोज कोई लेखक है, वो किसी विषय पर लिखना चाह रहा है, तो पहले क्या करता है वो अपने आप में जो है क्या करता है, मनन करता है और अंतः वैयक्तिक जो है उसके अंदर जो है संचार होता है, मनन करता है और उसके बाद जो है उस भावों को जो है वो लिखित रूप में सामने प्रकट करता है। उससे पहले क्या करता है, चाहे वो कवि हो चाहे वो लेखक हो, उदाहरण के लिए मैं आपको कवि और लेखक का यहाँ पर जिक्र कर रहा हूँ कि वो क्या करते हैं, पहले अपने जो भाव होते हैं, जो किसी विषय पर जो है चिंतन करते हैं, मनन करते हैं, उसके बाद जो है उसको लिखित रूप में या मौखिक रूप में आपके सामने रख रहे हैं। तो जो सोचते हैं, चिंतन करते हैं, जो मनन करते हैं अपने आप में, वो क्या हुआ, अंतःवैयक्तिक संचार हुआ। दूसरा उन्होंने कहा इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन का मतलब है अंतर्वैयक्तिक संचार। दो लोगों के बीच में जब संचार होता है या एक या एक से अधिक लोगों के बीच में जब संचार होता है, जब भावनाओं का आदान प्रदान होता है, जब विचारों का आदान प्रदान होता है, जब जब जो है किसी विषय विशेष पर चर्चा होती है एक या दो लोगों के बीच या एक से दो लोगों से, एक से दो लोगों से अधिक लोगों के बीच जब संयोग होता है, विचारों का आदान प्रदान होता है, किसी विषय पर चर्चा होती है, परिचर्चा होती है, तो वह अंतर्वैयक्तिक संचार हो गया। माध्यम संचार का मतलब है कि कोई बीच में एक माध्यम है, एक जगह से दूसरे जगह तक बात ले जाने में, विचारों को ले जाने में, भावनाओं को ले जाने में, है ना, जानकारी को ले जाने में कोई माध्यम है, तो वहाँ पर माध्यम संचार हो, जैसे टेलीफोन हो गया आपका, मोबाइल हो गया, ठीक है ना, टेलीफोन हो गया, मोबाइल हो गया आपका, ईमेल भी इसमें ये एक है। तो इस तरह के जो बीच में एक माध्यम है, दो लोगों के बीच में या दो से अधिक लोगों के बीच में जब सूचनाओं को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में कोई किसी माध्यम का प्रयोग किया जाता है, किसी बीच में किसी आ, उसका आ, कोई ऐसा टूल्स है जिसका यूज़ किया जाता है, तो वो क्या है कि माध्यम संचार के रूप में होता है। चौथा उन्होंने कहा है ग्रुप कम्युनिकेशन। ग्रुप कम्युनिकेशन एक व्यक्ति भी किसी बड़े ग्रुप में अपनी बात रख सकता है या एक बड़े ग्रुप के बीच भी आपस में चर्चा चर्चा पर चर्चा हो सकती है किसी विषय को लेकर। वहाँ पर उस विषय को लेकर जो वहाँ पर आ, अपने विचार कोई व्यक्ति रखता है किसी ग्रुप में, तो वो ग्रुप संचार होता है। या एक बड़ा ग्रुप किसी विशेष विशेष विषय पर जो है आपस में चर्चा कर रहा है तो वो ग्रुप संचार, जिसे हम संगोष्ठी कहते हैं। संगोष्ठी एक उदाहरण है इसका। संगोष्ठी और गोष्ठी और बैठकें, ये जो है क्या है कि ग्रुप संचार का, ग्रुप कम्युनिकेशन का, जो समूह संचार से कहते हैं हिंदी में, समूह संचार के एग्जाम्पल हैं, उदाहरण हैं। ठीक है ना, कि संगोष्ठी होती है तो कई लोग शामिल होकर किसी एक विषय विषय विशेष विषय पर जो है चर्चा करते हैं, पर चर्चा करते हैं, मंथन मंथन करते हैं। फिर उसका जो प्रॉब्लम होती है, जिस प्रॉब्लम पर मंथन किया जा रहा है, जिस प्रॉब्लम पर, जिस समस्या पर, किसी विषय पर यदि वहाँ पर जो है सब लोग अपने अपने बात रख रहे हैं, तो उसके बाद उस पर मंथन किया जाता है और उसका निष्कर्ष निकाला जा सकता है। तो ये ये क्या है, यह समूह संचार है। या एक व्यक्ति जो है बहुत बड़े समूह को संबोधित कर रहा है, वो अपनी बात एक बहुत बड़े समूह के बीच रख रहा है, तो वो भी समूह संचार हो गया आपका। तो पांचवा आपका आया Mass communication. Mass communication जो है, आज केवल मैं आपको ये सब चीज़ें हम बाद में विस्तृत रूप से पढ़ेंगे, केवल आपको इंट्रोडक्शन करवा रहा हूँ कि संचार का अर्थ क्या है, इसकी परिभाषा क्या है, इसकी प्रक्रिया क्या है, इसका स्वरूप क्या है और इसका महत्व क्या है। तो संचार, अब Mass communication पर हम आए तो मास का मतलब डायनेमिक, मास का मतलब एक बड़े लेवल पर, एक बड़े स्तर पर जो है संचार हो रहा है, उसे Mass communication कहते हैं। हिंदी में कहते हैं उसको जनसंचार, जन संचार। और एक बड़े स्तर पर क्या हो रहा है, सूचनाओं का आदान प्रदान हो रहा है। और इसके माध्यम आप जानते हैं जनसंचार के माध्यम क्या है, आपका रेडियो है, टेलीविज़न है, अखबार हैं, पत्रिकाएँ हैं, और आज की डेट में न्यू मीडिया है, सोशल मीडिया है। चाहे सोशल मीडिया में फेसबुक हो, ट्विटर हो, इंस्टाग्राम हो और यूट्यूब हो, ये तमाम जो माध्यम हैं जनसंचार के हैं। और जनसंचार एक बड़े स्तर पर, एक बृहद स्तर पर जो है संचार हो रहा है, कम्युनिकेशन हो रहा है। वो वर्बल भी हो सकता है और वो नॉन वर्बल भी हो सकता है, वो सा वह लिखित भी हो सकता है, वह मौखिक भी हो सकता है। आज की डेट में जो युग है वह Mass communication का युग है, मास मीडिया का युग है, एक बड़े स्तर पर। और यही कारण है जो मैंने अभी पहले भी पूर्व में भी आपको बताया कि पूरा विश्व आज एक गांव के रूप में नज़र आता है। यह Mass communication का ही नतीजा है। और Mass communication में जो नई नई तकनीकी, जो नए नए टूल्स आए हैं सूचनाओं के आदान प्रदान के लिए, जानकारी के आदान प्रदान के लिए, मनोरंजन के लिए जो नए नए टूल्स आए हैं Mass communication में, मास मीडिया में, चाहे वो आपका टेलीविज़न हो या सोशल मीडिया हो, सोशल साइट्स हो, उसी का नतीजा है कि आज पूरा विश्व एक गाँव के रूप में नज़र आता है। इसका तात्पर्य ये है कि आज हम अपने घर में बैठकर ही विश्व के किसी भी कोने की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जिस तरह से कि हम पहले अपने गाँव की जानकारी रखते थे, आज हम उस तरह से पूरे विश्व की जानकारी अपने घर में बैठकर ही रख रहे हैं। तो यह इसका यही कारण है और इसीलिए इसको कहा गया है कि ग्लोबल विलेज, ग्लोबल विलेज इसको नाम दिया गया है। तो ये Mass Communication आप पांच तरह के जो उन्होंने संचार को, जो पार्सिंग थे, उन्होंने पांच तरह से इसको कैटेगराइज किया संचार को पांच भागों में। तो अब हम बात करते हैं इस इकाई की जो अंतिम उप इकाई है संचार का महत्व, उस पर बात करेंगे। संचार का महत्व किसी से छुपा नहीं। संचार आज के युग में हमारे जीवन का अभिन्न अंग बन गया है और ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ स्टार्टिंग में, शुरू में इसके बारे में कि संचार का कितना बड़ा रोल हमारे जीवन में है। बिना इसके आज का जीवन यापन करना आज के युग में असंभव है, क्योंकि हम तमाम तरह से पूर्ण रूप से संचार के जो साधन हैं, जो संचार के साधन हैं, उन पर निर्भर हो गए हैं। चाहे वो टेलीविज़न हो, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो या हमारे जो है ई पेपर हों, जो भी जानकारी हमको मिलती है वो संचार के जो साधन हैं, संचार के जो संसाधन हैं, जो माध्यम हैं, उनके माध्यम से मिलती है। हमें कौन सी ट्रेन कब जानी है, कौन सी बस, अभी कोविड के दौरान आपने देखा होगा कि हर हम सब लोग घरों में थे, सब लोग घरों में कैद थे, लेकिन हम जो है विश्व के हर गतिविधि से विज्ञ थे। हम जो है विश्व में कहाँ पर क्या घटना घट रही है, कोरोना से कितना कहर कहाँ बरप रहा है, किस देश में कितनी हालात बिगड़ गई हैं या हमारे देश में क्या स्थिति है, कब जो है इसमें जो है किस तरह से इससे हमें बचना है, कैसे जो है हमको सावधानी बरतनी है, ये सब चीज़ें, सब जानकारी हमको घर में बैठे बैठे मिल रही थी। तो ये आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि संचार का कितना महत्व तो हमारे जीवन में है और बिना संचार का आज के युग में जीवन यापन करना असंभव है। ये हम सब इस चीज़ से विज्ञ हैं और हम इन चीज़ सब चीज़ों को समझ भी चुके हैं। तो कहने का तात्पर्य ये है कि आज इस इकाई में हमने संचार की परिभाषा, अर्थ, इसकी प्रक्रिया, इसका स्वरूप क्या है और इसका स्वरूप के साथ साथ इसके कितने माध्यम हैं, इस विषय के जो विद्वान हैं उन्होंने कितने भागों में संचार के संचार को बांटा है या कि कितने भागों में इसको कैटेगराइज किया है, ये आपको बताया और इसकी इसका महत्व क्या है इस इकाई के तहत बताई गई। और मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को देख के ज़रूर आप जो हैं कुछ ज्ञान प्राप्त करेंगे और फिर हम इसी तरह से अगली इकाई को आपके सामने लाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।